साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके ही अपने चैनल पर। एक नई साखी के साथ फिर से हाजिर हूँ मैं। चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक महिला रोटी बनाते बनाते सिमरन कर रही थी। काम करते करते भी उसे सिमरन करने की आदत हो गई थी, क्योंकि बैठकर सिमरन करने का समय उसे नहीं मिल पाता था कि तभी बाहर अचानक से जोरों की आवाज़ हुई और साथ में एक दर्दनाक चीख की आवाज़ निकली। उस महिला का कलेजा धक से रह गया। जब आंगन में दौड़कर जब उसने ऊपर से नीचे झांका तो उसका आठ साल का बेटा बेहोश पड़ा था, खून से लथपथ। वो महिला दहाड़ मार मार कर रोने लगी। घर में उस महिला के अलावा और कोई नहीं था। वो रोकर भी किसे बुलाती? फिर उस महिला को अपने बेटे को संभालना भी तो था। साध संगत जी, जब वो महिला दौड़ कर नीचे गई तो उसने देखा कि उसका बेटा आधी बेहोशी में माँ माँ की रट लगाए हुए था। माँ की ममता तड़प गई और आंखों से निकलकर अपनी मौजूदगी का एहसास करवाया। और उस महिला का इस घटना के करीब दस दिन पहले ही अपेंडिक्स का एक ऑपरेशन हुआ था। फिर अपने ऑपरेशन के बावजूद ना जाने उस महिला में इतनी शक्ति कहाँ से आ गई कि अपने बेटे को गोद में उठाकर वो पड़ोस के नर्सिंग होम की तरफ दौड़ी। रास्ते भर में वो सतगुरु को कोसती रही, बड़बड़ाती रही कि सतगुरु, मैंने क्या बिगाड़ा था तुम्हारा जो तुमने मेरे ही बच्चे को इस हालत में पहुंचा दिया। जैसे ही वो महिला नर्सिंग होम में पहुंची, वहां डॉक्टर उसे मिल गए और समय पर इलाज होने की वजह से उसका बेटा बिल्कुल ठीक हो गया। साध संगत जी, डॉक्टर ने उस महिला को बताया कि उनके बेटे की चोटें गहरी नहीं थी, चोटें ऊपरी थी तो कोई खास परेशानी नहीं हुई। उसी घटना की रात को उनके घर पर जब सभी टीवी देख रहे थे, तब भी उस महिला का मन बड़ा बेचैन था। उस महिला को सतगुरु से विरक्ति होने लगी थी। एक माँ की ममता गुरु सत्ता को चुनौती दे रही थी। साध संगत जी, उस महिला के दिमाग में दिन की सारी घटना चलचित्र की तरह चलने लगी कि कैसे उसका बेटा आंगन में गिरा। फिर एकाएक उसकी आत्मा सिहर उठी और उसने सोचा कि कल ही तो पुराने हैंडपंप के पाइप का टुकड़ा आंगन से हटवाया था और वो टुकड़ा ठीक उसी जगह था जहां उसका बेटा गिरा था। उस महिला ने सोचा कि अगर वो टुकड़ा ना हटवाया होता तो क्या होता। फिर उस महिला का हाथ अपने पेट की तरफ गया जहां पर टांके लगे हुए थे और वो टांके अभी भी हरे थे।
उस महिला को बड़ी हैरानी हुई कि उसने 20-22 किलो के अपने बेटे को उठाया कैसे और कैसे वो अपने बेटे को उठाकर आधा किलोमीटर तक दौड़ती चली गई और उसे उसका बेटा फूल की तरह हल्का लग रहा था। उस महिला ने सोचा कि वैसे तो वो कपड़ों की बाल्टी तक छत पर नहीं ले जा पाती है। फिर अचानक से उस महिला को ख्याल आया कि नर्सिंग होम में डॉक्टर तो दो बजे तक ही रहते हैं और वो महिला जब नर्सिंग होम पहुंची तब साढ़े तीन बज रहे थे और उस समय भी डॉक्टर नर्सिंग होम में मौजूद थे। उस महिला के पहुंचते ही डॉक्टर ने लड़के का तुरंत इलाज किया, मानो किसी शक्ति ने डॉक्टर को रोक कर रखा हो। ये सारी घटनाओं को सोचते ही उस महिला का सर गुरु चरणों में श्रद्धा से झुक गया। अब वो सारा खेल समझ चुकी थी। मन ही मन सतगुरु से अपने शब्दों के लिए रोते रोते उस महिला ने क्षमा मांगी कि तभी टीवी पर प्रवचन आ रहा था कि मैं तुम्हारे आने वाले संकट को रोक नहीं सकता क्योंकि वो तुम्हारा ही कर्म है, लेकिन मैं तुम्हें इतनी शक्ति दे सकता हूँ कि तुम आसानी से उन्हें पार कर सको और मैं तुम्हारी राह आसान कर सकता हूँ। बस तुम धर्म के मार्ग पर चलते रहो। उस औरत ने जब घर पर लगी हुई सतगुरु की तस्वीर की तरफ देखा तो सतगुरु की छवि मुस्कुरा रही थी। साध संगत जी, ये तो सतगुरु की कृपा ही थी जो उस महिला के बेटे को सतगुरु ने बचा लिया। साध संगत जी, अगर हम सेब को काट कर देखें तो उसमें से अक्सर तीन बीज निकलते हैं। एक बीज से एक पेड़ और एक पेड़ से अनेक सेब और अनेक सेबों में फिर तीन तीन बीज, हर एक बीज से फिर एक नया पेड़, और ये क्रम चलता ही जाता है। ठीक इसी तरह सतगुरु की कृपा हमें प्राप्त होती रहती है। बस हमें सतगुरु की भक्ति का एक बीज अपने मन में लगा लेने की ज़रूरत है। साध संगत जी, गुरु तो एक तेज है जिसके आते ही सारे संशय के अंधकार खत्म हो जाते हैं। गुरु वो मृदंग है जिसके बजते ही अनाहद नाद सुनना प्रारंभ हो जाता है। सतगुरु वो ज्ञान है जिसके मिलते ही भय समाप्त हो जाता है। सतगुरु वो दीक्षा है जो अगर सही मायनों में मिल जाए तो भव सागर पार हो जाते हैं। सतगुरु वो नदी है जो निरंतर हमारे प्राणों से बहती है। सतगुरु वो सतचित आनंद है जो हमें हमारी पहचान देता है। सतगुरु वो बांसुरी है जिसके बजते ही मन और शरीर आनंद अनुभव करता है। सतगुरु वो अमृत है जिसे पीकर कोई प्यासा नहीं रहता। और सतगुरु वो कृपा है जो सिर्फ कुछ शिष्यों को विशेष रूप से मिलती है और कुछ पाकर भी समझ नहीं पाते। सतगुरु तो वो खजाना है जो अनमोल है और सतगुरु वो प्रसाद है जिसके भाग्य में हो उसे कभी भी कुछ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
सतगुरु की कृपा तो धीरे धीरे अपना इतना रंग ले आती है कि सतगुरु अपने गुरसिख को अपने ही समान बना देता है। सतगुरु हमारे कर्मों की गांठों को रोज एक एक करके खोलते रहते हैं और हमें पता भी नहीं चलता कि हमारे कर्मों का सिलसिला अचानक समाप्त कैसे हो गया। युगों युगों से सतगुरु की दया अपने जीवों पर इसी प्रकार से बरसती हुई आ रही है और आज भी सतगुरु के भाणे में रहने वाले भाग्यशाली जीवों पर बरस रही है। तो साध संगत जी, हम जीवों को चाहिए कि हम भी इस सच्चे भाणे में रहने की कोशिश करें और कर्मों का हिसाब किताब खत्म करें, ना कि अगले जन्म की कामना करें। उम्मीद करती हूँ कि साखी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने विचार कमेंट द्वारा ज़रूर बताइएगा। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी नई साखी के साथ, नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.